Wedding jitters का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Wedding jitters का मतलब होता है शादी की घबराहट, यानी कि जब किसी व्यक्ति की शादी होने वाली होती है तो शादी से पहले जो उसे घबराहट महसूस होती है या जो भी उसके साथ होने वाला है, यानी कि जो उसकी लाइफ में चेंजेस होने वाले हैं या उसकी लाइफ में कोई और जो है परमानेंटली आ जाएगा या फिर उससे पहले जो भी फीलिंग होती है उसको Wedding jitters कहते हैं, यानी कि शादी की घबराहट। यानी wedding jitters refers to the nervousness और anxiety that one may experience leading up to their wedding day, यानी कि शादी के दिन से पहले जो थोड़ी सी नर्वसनेस या एंग्जाइटी किसी को होती है तो उसको Wedding jitters कहते हैं। It is common for individuals to feel jittery, apprehensive about aspects such as ceremony, vows and life changing commitment they are about to make, यानी कि उन्हें जो वहाँ पर शादी में जो भी कस्में खानी पड़ेंगी, जो भी सेरेमनी होगी या जो लाइफ चेंजिंग कमिटमेंट वो लेंगे, तो उन सब चीज़ों के बारे में जो एक घबराहट होती है तो उसको Wedding जिटर कहते हैं। और वो आम है ऐसा होना, मतलब किसी को भी हो सकता है, ज़्यादातर लोगों को ऐसा होता है। These feelings can manifest as butterflies in stomach, restlessness और ट्रबल स्लीपिंग, यानी कि जैसे पेट में आपको अजीब सा हो सकता है, आप रेस्टलेस महसूस कर सकते हैं या आपको सोने में जो है दिक्कत हो सकती है Wedding jitters की वजह से। तो ये आम है, कोई इसमें घबराने की बात नहीं होती है, लगभग सभी के साथ Wedding jitters होते हैं। और अगर आपकी शादी हो गई है तो क्या आपके साथ ऐसा हुआ था या आपके किसी दोस्त के साथ ऐसा हुआ कि शादी की जो घबराहट हो उसे हुई हो, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।